हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज की वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं sony E-mount का 16mm f2.8 वाला लेंस। सो गाइस, दिखने में कुछ ऐसा दिखता है। अभी मैंने इसको sony nex 6 कैमरा पे लगाया हुआ है। बहुत ही कॉम्पैक्ट सा लेंस है। वजन की बात करो तो 100 ग्राम से थोड़ा ही इसका ज़्यादा वजन है। मैं एक बार आपको निकाल के दिखा देता हूँ। देखिए कितना ये छोटा है और काफ़ी अच्छी इसकी कंस्ट्रक्शन है, फुल्ली मेटल का है। मैं आपको एक बार क्लोजअप में दिखा देता हूँ कि कैसा दिखता है। सो, पीछे से दिखने में ये कुछ ऐसा दिखता है और ये पूरा मेटल का माउंट है इसका। तो मेटल का माउंट होने का फ़ायदा ये रहता है कि लेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है। अगर आपका कैमरा इधर उधर टकरा भी जाए तो आपका लेंस डैमेज नहीं होगा। और आप देख सकते हैं कितना पतला है। मेरा ये एक अंगुल है उससे भी पतला। और अगर वज़न की बात करूँ तो यार 100 ग्राम के आसपास इसका वज़न है। 16 mm की इसकी फोकल लेंथ है। सामने से देख सकते हैं कितना छोटा और ये कॉम्पैक्ट लेंस है। जब हम इसे कैमरे पे लगा देते हैं तो आप देख सकते हैं कितना आपका पतला कैमरा हो जाता है। तो अगर आपको ट्रैवलिंग के लिए कोई लेंस चाहिए जो बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो, देख सकते हैं कितना कॉम्पैक्ट है, तो ये काफ़ी अच्छी चॉइस रहेगा। इस mirrorless कैमरे का वजन भी ऑलरेडी बहुत कम है और लेंस लगाने के बाद ये कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा हल्का है। 350 ग्राम के आसपास ये पूरा का पूरा लेंस और कैमरे का कॉम्बिनेशन बन गया है। तो गाइज ये वाला जो लेंस है, क्योंकि ये 16 mm की फोकल लेंथ का है, तो ये स्पेशली अगर आपको व्लॉगिंग करनी है तो उसके लिए काफ़ी अच्छा हो जाता है, क्योंकि 16 mm की फोकल लेंथ पे आपको काफ़ी बड़ा फील्ड ऑफ व्यू मिलता है और व्लॉगिंग के लिए आपको एक वाइड एंगल लेंस की ज़रूरत होती है और ये आपका एक वाइड एंगल लेंस है। अगर आप एक A P S C camera use कर रहे हैं जैसे Sony A six thousand, A sixty one hundred या sonynex वाले कैमरा, तो उनमें ये बहुत ही बेहतरीन काम करेगा। आपको व्लॉगिंग करनी है, बहुत ही ईजिली आप इसको ऐसे कैमरे को हाथ में होल्ड करके व्लॉग कर सकते हो। और अगर आपको ये पीछे की स्क्रीन नहीं भी दिख रही, उसके बावजूद भी आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये मेरे चेहरे को भी लेगा और पीछे के बैकग्राउंड को भी लेगा। जैसे कि इस वाले कैमरा में ये आपकी फुली फ्लिप आउट स्क्रीन नहीं है, लेकिन अगर मैं कैमरे को ऐसे होल्ड करूँगा हाथ में, क्योंकि 16 mm की फोकल लेंथ काफ़ी कम होती है, तो उसमें मुझे मेरा चेहरा भी आएगा फ्रेम में और जो पीछे की चीज़ें हैं वो भी बहुत ईजिली आ जाएगी। तो स्पेशली vlogging करनी है उसके लिए बहुत ही बेहतरीन लेंस है, क्योंकि इसका एपर्चर 2.8 है, तो 2.8 के एपर्चर की वजह से लेंस के अंदर लाइट भी थोड़ी ज़्यादा आती है। उसके अलावा अगर आप लैंडस्केप फोटोग्राफी करना चाहते हो, स्ट्रीट फोटोग्राफी करना चाहते हो, तो उसमें भी आपको एक वाइडर लेंस की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए भी ये काफ़ी अच्छी चॉइस बन जाता है। हालांकि अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है अराउंड $300 के आसपास प्राइस इसका रहता है। अगर हम इसकी इंडियन करेंसी में बात करें तो 20 या 21 हज़ार के आसपास आपको इसका प्राइस पड़ेगा, जो कि काफ़ी महंगा है। अगर आप इसको किट लेंस से कंपेयर करें किट लेंस जो sony का आता है वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। मेरे इस हाथ में sony का 1650 वाला किट लेंस है और ये 1650 वाला किट लेंस 3.5 से 5.6 तक जाता है। तो इन दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, ये भी काफ़ी लाइट वेट है। और अगर आप इसको 16 mm की फोकल लेंथ पे यूज़ करते हैं तो इसमें आपको 3.5 का एपर्चर मिलता है और इसमें आपको 2.8 का, तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। हालांकि इसमें आपको थोड़ी सी ज़्यादा एक्स्ट्रा लाइट मिल रही है, लेकिन ये भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स ले लेता है। और अगर हम प्राइस की बात करें तो ये किट लेंस ऑब्वियसली आपको सस्ता मिल जाएगा अगर आप कैमरे के साथ लोगे कंपेयर टू ये वाला लेंस। तो अगर इन दोनों में से मेरे को कोई एक लेंस चूज़ करना हो तो मैं कौन सा करूं? अगर आप मेरी राय माने तो आप sony का जो किट लेंस है सोलह पचास F three point five to five point six वाला ओ एस एस और पावर जूम वाला, ये पावर जूम वाला लेंस है, इसको चूज़ करें, क्योंकि इन दोनों की इमेज क्वालिटी में अगर आप 16 mm पे शूट करते हैं बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। हालांकि ये थोड़ा सा बेहतर है लेकिन बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का अंतर नहीं है। और क्योंकि ये 3.5 का एपर्चर दे रहा है 16 पे और ये 2.8 का, तो बहुत ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा लाइट भी नहीं मिल रही है। अगर ये वाला लेंस आपको 1.8 का एपर्चर देता 16 mm पे, तब बेशक ये वाला लेंस लेना आपके लिए बेहतर चॉइस रहती, क्योंकि उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा लाइट मिल जाती। लेकिन 3.5 और 2.8 में ज़्यादा अंतर नहीं है, तो आप किट लेंस से भी उतना ही बेहतरीन काम चला सकते हो। उसके अलावा इस किट लेंस को लेने का आपको एक और फ़ायदा ये मिल जाएगा कि इसके अंदर आपको बिल्ट इन इमेज स्टेबलाइजेशन भी मिल जाएगा, जो कि आपको इस लेंस में नहीं मिलता। उसके अलावा 16 mm के अलावा आप इसको 50 तक ले जा सकते हो, तो ट्रैवलिंग के लिए काफ़ी अच्छा है। आप अगर आपको पोर्ट्रेट फोटो लेने हैं तो आप इसको 50 mm की फोकल लेंथ पे भी शूट कर सकते हो। अब गाइज इस वाले लेंस से लिए हुए ये जो 16 mm एफ टू पॉइंट एट वाला लेंस है, इससे लिए हुए कुछ सैम्पल फोटोज़ मैं स्क्रीन पे डाल देता हूँ, तो आप देख पाएंगे कि कैसे ये फोटोज़ आए हैं। और ये सारे के सारे फोटोज़ मैंने इसी वाले कैमरे से लिए हैं, sonynex 6 काफ़ी अच्छा mirrorless कैमरा है। इसका रिव्यू भी आप मेरे चैनल पे चेकआउट कर सकते हैं और इसका ट्यूटोरियल भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। और आप देख सकते हैं फ़ोटोज़ काफ़ी अच्छे आए हैं। अगर आपको दूर का काफ़ी बड़ा फील्ड ऑफ व्यू चाहिए कि आप लैंडस्केप फोटोग्राफी कर रहे हो या आप घर के अंदर फोटोग्राफी कर रहे हो, ग्रुप फोटोग्राफी कर रहे हो, कि आपके पास इतना स्पेस नहीं है, कम स्पेस के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें चाहिए, तो उसके लिए ये best lens रहेगा। हालांकि आप इस 1650 वाले से भी वो काम कर सकते हो, लेकिन फिर भी अगर आपको एक स्पेशल लेंस चाहिए, स्पेसिफिक लेंस चाहिए उस पर्पज़ के लिए, तो डेफिनेटली आप इस 16 mm वाले लेंस को कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि इसमें डेफिनेटली आपको किट लेंस से थोड़ी सी बेहतर इमेज क्वालिटी मिलेगी, लेकिन ज़मीन आसमान का फ़र्क नहीं रहेगा। अब गाइस इस वाले लेंस से ली हुई सैम्पल वीडियोस भी मैं स्क्रीन पर डाल देता हूं, तो आप देख पाएंगे कि किस टाइप की आप वीडियो इस लेंस से बना सकते हैं।
सो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है, आपको वीडियो भी दे देता है। 2.8 का एपर्चर है और ये वाइड एंगल लेंस है। क्लोज फोकसिंग भी इसकी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं।
2.8 के एपर्चर में कुछ ऐसी आपको इमेज मिलती है। और इवन एक जगह से दूसरी जगह जो फोकस ट्रांजिशन है वो भी इसका काफ़ी ज़्यादा स्मूथली हो जाता है। और वीडियो में आप शार्पनेस देख सकते हैं। देखिए मैं अभी बैकग्राउंड में फोकस करूँगा और कुछ ऐसी आपको वीडियो में क्वालिटी मिल रही है। और वापस से मैं यहाँ पे अब फोकस करता हूँ तो देख सकते हैं कितना स्मूथली इसने फोकस को ट्रांजिशन कर लिया। तो व्लॉगिंग करनी है तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि 16 एम एम की इसमें आपको फोकल लेंथ मिल जाती है, तो काफ़ी ये आपके चेहरे को कवर कर लेगा। तो एक बार मैं आपको अपने आप को भी दिखा देता हूँ कि व्लॉगिंग में ये कैसा दिखेगा। तो कुछ ऐसा आपको फील्ड ऑफ व्यू मिल जाएगा इस वाले लेंस से अगर आप व्लॉगिंग करना चाहते हैं। 16 एम एम काफ़ी अच्छी लेंथ रहती है, फोकल लेंथ, जिस पे कि आप बहुत अच्छी व्लॉगिंग कर सकते हैं, क्योंकि पीछे का भी आपको अच्छा दिखेगा, आपका चेहरा भी दिखेगा, काफ़ी अच्छा फ्रेम आपका कवर हो जाएगा।
तो गाइज़ आप देख सकते हैं कि कैसी वीडियो आपको इस वाले लेंस से मिल जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसमें आपको ऑप्टिकल स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता, तो उस लिहाज से किट लेंस लेना आपके लिए बेहतर ऑप्शन रहेगा। तो गाइज़ अब आपकी चॉइस है, मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कि किस प्राइस में आपको ये मिलेगा, क्या इसके बेनिफिट हैं, क्या इसके ड्रॉबैक हैं। फिर भी अगर आपको ये लेंस लेना है तो बेशक आप ले सकते हो, नया बीस हज़ार के आसपास आएगा। अगर आप सेकंड हैंड की बात करो तो हो सकता है आपको दस हज़ार या आठ नौ हज़ार में ये मिल जाए, क्योंकि ये sony के E-mount वाला लेंस है। तो ये sony के full frame camera, sony के जितने भी mirrorless कैमरा है E-mount वाले, सब में ईजिली चल जाएगा। लेकिन मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि आप सोलह पचास वाले पावर जूम वाले किट लेंस से भी उतना ही बेहतर काम कर सकते हैं। इस वाले लेंस को लेने की आपको इतनी ज़रूरत नहीं है। ऑलराइट गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर देना, like कर देना और चैनल को ज़रूर subscribe कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना।